असलाम लेकुम यूवर्स होब्स और यू आ डूइंग वैल सो आज की वीडियो का टॉपिक बहुत इंपोर्टन होने वाला है तो प्लीज वीडियो को लास तक जुरू देखेगा आपको बहुत अच्छी टिप मिलने वाली है आज तो जैसा कि गल्स और वायस वैसे दोनों क प्रॉब्लम है उनके लिए बहुत ही अच्छी है हम थोड़ी सी डिसकुशन कर लेते हमें हेयर पॉल्स क्यों होता है हमें हेयर पॉल्स होने के सबसे बड़ी वज़ा मौसम का चेंच होना कभी गर्मी सर्दी लाइक और उसके बाद हमारे बहुत से बाल जो गिर जाते हैं पॉर्टीन उन्हें अच्छा नहीं मिलता हम पुराग अच्छी नहीं ले रहे होते हम जब तक पुराग अच्छी लेते हैं तब तक हमारे बाल सारे किट जाते हैं तो इसके लिए जरूरी है कि हम अपने बालों को आइस्दा आइस्दा रोस के या हफते में दो तीन बार पहलें वाइदे मनस ले ले लें तो यह ज्यादा बेस्द आजब तो सब को इसन बता होगा कि जो वाइटेमेंस के लिए बहुत अच्छी से वाइटेमेंस मिल रहा हैं सुप्रीमेंस जो हम लेंगे तो हमारी स्कीन आर हेर बगारा बहुत अच्छी हुए अगर आपको यह अच्छी लगी होगा तो लाइक जरूर कर दीज़ेगा और अपनी भेन को डाय में भी याद रखा करें अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बाल हो चाइनी लॉंग और बहुत ब्लैग लाइक बहुत कुछ जरूर दीखें तो आप ही रेमिडी जरूर प्राय कीज़ेगा और चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अपनी रेमिडी को भी स्टार्ट करते हैं रेमिडी बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे एक बाल हमने ले ले लेना है एक बाल उसमें हम एड़ करेंगे टू टेबल स्पून मस्टर्ड ओल तीक है आपने इसमें एड़ करना कि आपको भी औरीचनल मिल जाए कि औरीचनल के बहुत बेनीफिट्स हैं और पहले जो लोग थे हमसे बहुत पुराने जमाने के वो मस्टर्ड ओल स्यादा यूज़ करते थे और गर्मियों में से ज्यादा यूज़ करना चाहिए क्योंकि यह हमारे जो है हैर्स को हमारे दिमा आपने यूज़ दिखाई दे रहा है आपने इस तरह से इसका यूज़ पार निकल जाएगा और अच्छे से बोश करके इसे आपने एड नहीं करना और अलोवेरा को फिर आप अच्छे से काट लें और उसके बाद आपने अगर आप मस्टर्ड ओल टू टेबल स्पून ले आपने विटेमिन ए के भी दो कैपसल लेने और चाहें तो एक कैपसल भी ले सकते हैं लेकिन दो ज्यादा पैस्ट है और आपने ये आपने कोई सब्सक्राइब होता है तो मैं भी क्रीन वाला ही यूज़ करती हूं तो इस तरह से आप मैं उतनी देर अलोवेरा काट लेती ह आप जल्दी से जाएं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कॉमेंट में जुरू बताया करें कि आपको वीडियो कैसी लग रही है और अगर आपको हैल्पुल रही है तो मुझे भी अपनी दौा में याद रखिएगा